कैसे आप लोग? जैसा कि आप सबको विदित भी हो गया होगा कि यूपी ट्रिपल एस सी अधीनस्थ लोक सेवा आयोग जो इस बार लोअर पीसीएस कराने जा रही है, उसकी बैच हमारे यहाँ ऑनलाइन पाँच तारीख से शुरू हो जाएगी। और आप सब पाँच से लेकर ग्यारह तक के बीच में आपको अगर लगता है तो मेरे साथ जुड़ के या मेरे टीम के साथ जुड़कर आप अपनी तैयारी को और आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आज हम अपने सब्जेक्ट के बारे में चर्चा करते हैं जो मुझे आपको पढ़ाना है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अधीनस्थ लोक सेवा आयोग ने अभी तक लोअर पीसीएस की सिलेबस नहीं जारी की है, लेकिन जब भी पीसीएस का नाम हमारे जुबान पे आता है तो एक बात अपने आप खटकने लगती है, जीएस, जिसको हम कहते हैं सामान्य अध्ययन। माने सामान्य अध्ययन न चाहते हुए भी अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो यह मान के चला जाता है कि सामान्य अध्ययन जरूर आएगा। और सामान्य अध्ययन एक ऐसा पोर्शन है जो कि चाहे यूपी पीसीएस हो, चाहे यूपीएससी हो या किसी प्रदेश की लोक सेवा आयोग हो, उसकी वह रीढ़ की हड्डी होती है। बिना उसके आप उस आयोग में अपना स्थान पाना या सिलेक्शन पाना आपके लिए टेढ़ी खीर के बराबर होती है। इसलिए सामान्य अध्ययन की अगर हम बात करते हैं तो किसी भी परीक्षा में, अभी जितनी भी परीक्षाएं होती हैं, अगर सामान्य अध्ययन का पोर्शन देखा जाए तो उसमें भी सबसे जो महत्वपूर्ण हिस्सा होता है वो भूगोल का है। भूगोल का वर्चस्व हमेशा से रहा है, जबकि आप देखते होंगे इतिहास का सूर्य कभी कभी अस्त हो जाता है, लेकिन भूगोल का वर्चस्व वर्चस्व सदैव रहा है और आगे परीक्षाओं में रहेगा। तो मैं दुर्गेश जायसवाल आपको इस चैनल के माध्यम से जियोग्राफी की पूरी कोर्स आपको कंप्लीट करवाऊंगा जीएस के अकॉर्डिंग, और साथ ही साथ यह आपके ऑप्शनल पेपर के लिए भी महत्वपूर्ण होगा और काम में आ जाएगा। जबकि मैं यह ऑप्शनल के दृष्टिकोण से नहीं पढ़ाऊंगा, वैकल्पिक विषय के दृष्टिकोण से नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन फिर भी अगर आपको भविष्य में मेरे साथ वैकल्पिक विषय के रूप में भूगोल को पढ़ना है तो अगर अभी से आप तैयार रहेंगे तो कुछ ऐसी चीजें हैं जिनसे आप परिचित होते चलेंगे और आपको आगे की ज्योग्राफी समझ में आना शुरू हो जाएगी। तो चलिए चर्चा करते हैं या बात करते हैं कि हमें उत्तर प्रदेश पीसीएस लोअर के अकॉर्डिंग क्या पढ़ना है। पहले हमें एक अच्छी तैयारी या रणनीति जरूरत पड़ेगी। रणनीति का तात्पर्य है, यदि हम किसी भी विभाग में कहीं भी जाएं, सबसे पहले जिस प्रकार हम प्रशिक्षण मिलने के बाद आपको ज्वाइनिंग मिलती है, उसी प्रकार इस परीक्षा को भी या इस परीक्षा रूपी युद्ध को भी तोड़ने के लिए हमें कौशल के साथ साथ एक अच्छी रणनीति ही बनानी पड़ेगी। अच्छी रणनीति का तात्पर्य क्या है? देखिए, इस समय कुछ लोग के जहन में आएगा कि हमें लोअर पीसीएस पढ़ना है, लेकिन आप देखिएगा जब जीएस पढ़ना ही है तो इसके जस्ट बाद आपको अपर पीसीएस भी आएगा। शायद एक या दो महीने के अंतर एग्जाम भी होंगे, एक या दो महीने के। तो हम ऐसा पढ़ें कि लोअर पीसीएस और अपर पीसीएस दोनों को एक साथ पैरेलल कवर करते हुए चले, ताकि यह ना हो कि अपर के लिए अलग से पढ़े, लोअर के लिए अलग पढ़े। हाँ, जब परीक्षा की घड़ी नजदीक होगी, पंद्रह से बीस दिन होगी, तब उसके लिए उसी में फोकस कर देंगे। लेकिन जो जीएस पढ़ेंगे, जनरल स्टडी पढ़ेंगे, वह दोनों के लिए पैरेलल पढ़ते हुए चलेंगे। और हिंदी भी, जैसा कि मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसको पैरेलल पढ़ा जा सकता है। अब आते हैं अपने ज्योग्राफी पे। ज्योग्राफी में हमें क्या पढ़ना है? ज्योग्राफी पढ़ते समय हम शुरू करेंगे पहले, जैसा कि नाम ही इसका है, भूगोल।
तो आम बोलचाल की भाषा में हम जानते हैं भू माने पृथ्वी, गोल माने गोल, माने पृथ्वी क्या है, गोल है। या जियोग्राफी, जियोधन ग्राफिका अर्थात पृथ्वी का वर्णन। अगर जियोग्राफी शब्द का प्रयोग करते हैं या भूगोल शब्द अपने जेहन में लाते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो हमें आ जाता है पृथ्वी गोल है। वैसे वास्तव में क्या है, जब पढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे क्या है। तो जब भूगोल पढ़ेंगे तो भूगोल का तात्पर्य है पृथ्वी गोल, माने भूगोल का जो अध्ययन होगा वो पृथ्वी के इर्द गिर्द ही होगा, माने चारों तरफ पृथ्वी के ही चारों तरफ होगा। तो पृथ्वी के उच्चावच क्या है, नदी, पर्वत, पठार, दर्रा, सागर, महासागर, मरुस्थल, स्थलखंड में, स्थलमंडल में आ जाएंगे तो महाद्वीप। इन सभी चीजों को पढ़ने के साथ साथ कुछ और चीजें पढ़ते हैं। फिर हम ये सोचते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, पृथ्वी की उत्पत्ति कहां से हुई, तो पता चलता है पृथ्वी की उत्पत्ति हमारे सौरमंडल के साथ हुई, तो सौरमंडल ही पढ़ना पड़ेगा। फिर पता चला कि सौरमंडल की उत्पत्ति कैसे हुई, तब पता चला कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई, उससे हमारे सौरमंडल की उत्पत्ति हुई। तो हमने क्या पढ़ा, ब्रह्मांड। तो अब मेरी ज्योग्राफी की जो शुरुआत हमारे और आपके जो भूगोल की शुरुआत होगी वो कहां से होगी, अब ब्रह्मांड की। सबसे पहले हम लोग ब्रह्मांड की उत्पत्ति करेंगे। ब्रह्मांड में क्या पढ़ेंगे, तीन प्रमुख थियरी पढ़ेंगे। तीन कौन कौन आपको बताएंगे, निहारिका परिकल्पना, एक तारा, द्वि तारा, फिर बाद में बिग बैंग थियरी आई जिसे महाविस्फोटक सिद्धांत कहते हैं, उसको पढ़ेंगे। फिर सौरमंडल पढ़ेंगे, सौरमंडल की उत्पत्ति कब हुई। फिर सौरमंडल के साथ साथ उन अलग अलग ग्रहों को पढ़ेंगे और अपने सौरमंडल से जुड़ी हुई प्रमुख तथ्य जो बड़ी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अब सूर्य पढ़ेंगे, एक टॉपिक पूरा सूर्य लेंगे, फिर आठ ग्रह लेंगे, फिर जो नौवां ग्रह प्लूटो, यम, कुबेर, शायद आप जानते होंगे दो हज़ार छह में इसे ग्रह की श्रेणी से हटा देगा, उसको भी पढ़ेंगे। एस्ट्रोनॉइड बेल्ट पढ़ेंगे, फिर सूर्य से जुड़ी अन्य तथ्यों को पढ़ेंगे, अन्य ग्रहों के बारे में उसका सापेक्ष चर्चा करेंगे हम लोग। फिर यह खत्म होगी जो हमारी एस्ट्रोनॉमी, इसे हम कहेंगे खगोल विज्ञान या खगोल की भूगोल की श्रेणी में इसे इसका अध्ययन किया जाएगा। फिर उससे जुड़े हुए जो नासा हमारे यहाँ, जो नासा है, इसरो है, इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। जो उपग्रह भी हाल ही में जो छोड़े गए हैं और उन उपग्रहों के बारे में जिसका संबंध प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष भारत से रहा हो। तो ये एस्ट्रोनॉमी जो ज्योग्राफी आती है उसके अकॉर्डिंग यह पढ़ लेंगे। फिर हम लोग आएंगे <clears throat> फिर एस्ट्रोनॉमी जब के बाद फिर हम लोग आएंगे अब आप पढ़ेंगे भूगोल के लिए। अब भूगोल में जो पढ़ा जाएगा उसका नाम है भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल में भी एक पार्ट आता है जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृति विज्ञान। जो भू आकृति विज्ञान पढ़ेंगे, अब देखिए क्या क्या चीजें जुड़ेंगी। भू आकृति विज्ञान में पढ़ेंगे तो सबसे पहले सबसे पहले हम लोग पढ़ लेंगे कि पृथ्वी की जब उत्पत्ति हुई तो उत्तप्त गर्म गोला था, पृथ्वी को पढ़ लेंगे आप जैसा कि जानते होंगे। फिर सौरमंडल में ही पढ़े थे, वहां छोड़ने के बाद जब हम लोग आए तो यहाँ ये पता चला कि उत्तप्त गोला रहने के बाद फिर पृथ्वी की जो उत्पत्ति हो गई उत्तप्त गर्म गोला था। फिर अब यहाँ पे क्या पढ़ना है, पृथ्वी कैसे ठंडा हुई। फिर यहाँ पे घनघोर वर्षा हुई। अच्छा वर्षा हुई, फिर एक पॉइंट हमें मिल गया कि वर्षा कैसे हुई। वर्षा होने के लिए क्या चाहिए, एच टू ओ, पानी चाहिए। पानी कैसे आया, मतलब ऑक्सीजन कहां से आई। फिर ऑक्सीजन आ गई तो ठीक था यहां तक। वर्षा हुई, पृथ्वी ठंडी हुई तो महासागर बने। अच्छा फिर महाद्वीप बने। अब फिर महाद्वीप बने तो पहले महाद्वीप थे कैसे, अब पता चला पृथ्वी की कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी आएगी, हमें वेगनर पढ़ेंगे, टेलर पढ़ेंगे। इन लोगों को पढ़ने के बाद ये सब पढ़ लिया। उसके बाद फिर और आगे बढ़ेंगे, एक कदम और आगे बढ़े। हमने पढ़ लिया कि पृथ्वी की उत्पत्ति हो गई, महाद्वीप कैसे बने, महासागर कैसे बने। अब और आगे पढ़ेंगे, महाद्वीप महासागर के बाद जो अगली हमें कड़ी पढ़नी होगी वो हमें यह पढ़नी होगी प्लेट टेक्टोनिक, प्लेट विवर्तन की। प्लेट विवर्तन की पढ़ने के बाद देखेंगे सात गौण, सात बड़ी प्लेटें, बीस छोटी प्लेटें, नासा के अनुसार सौ प्लेटें। तो उन प्लेटों को पढ़ने के बाद फिर हम देखेंगे कैसे कैसे पर्वतों के निर्माण हुए। फिर पर्वतों में आपको Himalaya, Rockies, Andes, Atlas, Alps, Hindu Kush, Suleiman, Arakan Yoma, इन ब्लैक पर्वत, इन सभी पर्वत, साथ में अरावली पर्वत, इन सभी को पढ़ने के का हमें मौका मिलेगा। इन सब की उत्पत्ति भी साथ में पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद फिर उसके बाद वेगनर, टेलर, इनको पढ़ने के बाद फिर हमारी कड़ी और आगे बढ़ेगी। फिर जब हम और आगे पढ़ने का प्रयास करेंगे तो अब हमें कुछ जानकारी चाहिए। अब हम धीरे धीरे मैपिंग को सीख लेंगे। फिर इसी बीच हम अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा की एक वीडियो छोटी सी ले लेंगे या छोटी सी वीडियो का अध्ययन कर लेंगे। अभी मैं जियोमॉर्फोलॉजी को ही बीच में अक्षांश देशांतर को जोड़ दिया, इसके लिए फिर कुछ आगे बढ़ाता हूं। आगे बढ़ाने के बाद मैं एक टॉपिक भी और जोड़ूंगा आपको, मैं जो पढ़ाऊंगा उसके अकॉर्डिंग। फिर इसमें और आगे बढ़ते हैं। अब जियोमॉर्फोलॉजी में हम लोग पढ़ेंगे स्थल मंडल। जब स्थल मंडल पढ़ेंगे उसमें क्या क्या चीजें पढ़ेंगे, उसमें हम पूरी महाद्वीप पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? पूरी महाद्वीप। फिर महाद्वीप के साथ साथ महाद्वीप पढ़ेंगे, फिर महाद्वीप के साथ एक टॉप पॉइंट उसमें और जोड़ेंगे, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, internal structure of the earth. फिर बहिर्जात बल, अंतर्जात बल, इंटरनल फोर्स, बाहर की जो फोर्स, उन दोनों को पढ़ेंगे। फिर उसके बाद उसी में चट्टान पढ़ लेंगे। चट्टान चट्टान कितने प्रकार के होते हैं। तो इस कड़ी को पढ़ने के बाद ये हमारा स्थल मंडल क्लियर होगा। फिर अगले तरफ पढ़ेंगे हम लोग वायुमंडल पढ़ेंगे। वायुमंडल आप जानते ही हैं, वायुमंडल में क्या पढ़ेंगे, गैस पढ़ेंगे, ठीक। फिर कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर पढ़ेंगे, माने गैसों का जो संगठन, वायुमंडल संगठन पढ़ेंगे। फिर विभिन्न वायुमंडलीय परतों का अध्ययन करेंगे, फिर जो उनके गैसों का अनुपात है उसको पढ़ेंगे। फिर उसी में सूर्यातप भी पढ़ने को मिल जाएगा, सूर्यातप क्या है, इसका क्या प्रभाव पड़ता है। फिर यहीं पे इसी टॉपिक में ही हमें फिर मिल जाएंगे हवाएं पढ़ने को मिलेंगी, जो बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है, पढ़ने में मजा आ जाएगा। हवाएं पढ़ेंगे। फिर हवाओं के साथ साथ इसी समय हम लोग विश्व के ग्लोब पर हवाओं के वितरण पढ़ लेंगे। फिर उसमें भी ग्रही हवाएं, मानसूनी हवाएं, स्थानीय पवनें, इनको पढ़ लेंगे। फिर इसी समय में एक चीज आपको और पढ़ा दूंगा तुरंत, ये तुरंत समझ में आ जाए।
पूरे ग्लोब पर हवाओं के वितरण, फिर साथ ही साथ वर्षा पढ़ा देंगे। इसी में पूरे वर्ल्ड का वर्षा इसी समय पढ़ लेंगे, क्योंकि अगर हवा समझ में आ जाएगी तो वर्षा आपको आसानी से समझ में आ जाएगी, वर्षा पढ़ लेंगे। ठीक, वर्षा पढ़ने के बाद लगभग लगभग इस टॉपिक को मैं ही एंड मान लेंगे, पढ़ाते समय कुछ और नए टॉपिक इसमें जोड़ दी जाएगी जो आपके लिए महत्वपूर्ण होगी। फिर और आगे पढ़ते हैं, फिर पढ़ेंगे हम लोग जलमंडल। जलमंडल पढ़ेंगे, इसमें समुद्र विज्ञान अलग से है लेकिन इसी के अंतर्गत हम लोग पढ़ लेंगे। जलमंडल में क्या पढ़ेंगे, पहले महासागर पढ़ेंगे, फिर महासागर के बाद बाद महासागर पढ़ेंगे, फिर इसी में जलचक्र पढ़ लेंगे। जलचक्र पढ़ेंगे, जलचक्र में क्या क्या पढ़ेंगे, वर्षा, अभी वहां वर्षा पढ़े थे, इसी समय वर्षा जोड़ लेंगे। वर्षा, नदी, पूरी नदियां पढ़ लेंगे, वर्ल्ड की जितनी भी प्रमुख नदियां हैं, हिमनद, नदी, महासागर। फिर महासागर क्या है, अब भविष्य के संसाधन के रूप में महासागर, उनका अध्ययन कर लेंगे हम लोग। ये अध्ययन करने के बाद, यह तीनों अध्याय के बाद आपका स्थलमंडल, स्थलमंडल हो गया, फिर वायुमंडल, एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर, इस तीनों मंडलों को पढ़ने के बाद अगर चाहें हम बीच में जलमंडल जोड़ लें तो जलमंडल जैसे जोड़ेंगे तो एक तरह से हमें पूरा एक ठो पर्यावरण का कॉन्सेप्ट मिल जाएगा। इतना पढ़ने के बाद अगर हम पर्यावरण पढ़ना चाहेंगे तो आसानी से पर्यावरण पढ़ लेंगे। फिर इसी के पैरेलल, इसी के पैरेलल, इसी के साथ साथ एक टॉपिक हम लोग पृथ्वी पढ़ेंगे। पृथ्वी क्या क्या पढ़ेंगे, पृथ्वी, पृथ्वी की गतियां, क्योंकि देखिए इसी के टॉपिक है पृथ्वी की गतियां। पृथ्वी की गतियां के बाद दिन रात कैसे होता है, अच्छा फिर मौसम कैसे बदलता है, अच्छा पृथ्वी पर ज्वार भाटा कैसे आता है। देखिए मैं किताब रूप से नहीं पढ़ाऊंगा, मैं एक, एक ऐसे क्रम से पढ़ाऊंगा कि ताकि आपको समझ में आ जाए। फिर ज्वार भाटा हम लोगों ने पढ़ लिया, फिर उसी के साथ सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, उसी समय पढ़ रहे हैं, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, अभी ये पृथ्वी पढ़ रहे हैं, ये पृथ्वी के इर्द गिर्द मैं पढ़ूंगा। फिर वनस्पतियां, फिर पृथ्वी की वनस्पतियां, क्योंकि उधर मैं पढ़ते आया हूं वर्षा और मिट्टी चट्टान पढ़ लिया हूं, ठीक। अब उसी के पहले हम क्या पढ़ते चल रहे हैं, पृथ्वी पढ़ते चल रहे हैं, ये पृथ्वी के अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे। फिर क्या पढ़ लेंगे यहाँ के, फिर मानव जीवन का विकास, जिसे मानव भूगोल के रूप में एक अलग श्रेणी में पढ़ते हैं। तो इस तरह हम पृथ्वी को पूरा पढ़ते चलेंगे। फिर उसके जस्ट बाद ये इधर पैरेलल है, उसके उधर महाद्वीप पढ़ लेंगे, सातों महाद्वीप अलग अलग, उनकी प्रमुख विशेषताएं क्या क्या है, ठीक। फिर उसके बाद रेखाओं का जाल पढ़ेंगे। रेखा में कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा, अर्कटिका और अंटार्कटिका, इनको पढ़ेंगे। इनके साथ साथ इनके साथ साथ और क्या चीजें पढ़नी है अब उसको समझ लेते हैं हम लोग। फिर जितने विश्व के प्रमुख देश हैं उसके कौन से खनिज संसाधन कहाँ पे बहुतायत पाए जाते हैं, कौन से उत्पादन में कौन अग्रणी है और कौन उत्पादन में, कौन उपभोग में और कौन उत्पादन में, कौन भंडारण में, ये तीनों हम लोग साथ पढ़ेंगे। फिर फसल पढ़ेंगे, फसल पढ़ेंगे कि कौन कौन से देश में कौन कौन सी फसलें बेहतर होती हैं। क्यों? क्योंकि जब हम लोग साथ में वायुमंडल और आ, हवाओं के वितरण, वर्षा और चट्टान में पढ़ लेंगे, ठीक, तो हमें पूरी बात पता हो जाएगी कि किस स्थान पे क्या क्या चीजें घटती हैं, कहाँ वर्षा होती है तो वहां कौन सी वनस्पति होगी, बर्फ है तो कौन सी वनस्पति होगी, कौन से जीव जंतु पाए जाएंगे, तो ये अपने आप कॉन्सेप्ट क्लियर होते चले जाएंगे। इस प्रकार हम यह भूगोल को पढ़ेंगे। फिर एक पैरेलल मोहम्मद सरफराज के द्वारा भारत की भूगोल की सीरीज चल रही है, तो वो भी पढ़ाएंगे। जो समस्याएं उत्पन्न होंगी, जो आपको समस्या उत्पन्न होगी आप बताइएगा, फिर उसे पैरेलल उस टॉपिक को मैं भी देख लूंगा। अगर अगर वो बेहतर, क्योंकि मुझे लगता है वो बेहतर पढ़ाएंगे और मैं इस टॉपिक पे छेड़ना नहीं चाहूंगा, तो उसी की पैरेलल भारत की भूगोल आपकी चलेगी, भारत की भूगोल। और जैसे ही सब खत्म हो जाएंगे तो भारत की भूगोल और वर्ल्ड के इनसे जुड़े करंट अफेयर पढ़ लेंगे। इनसे जुड़े करंट अफेयर में क्या होता है, पर्यावरण। अब साथ में हम पर्यावरण को भी पढ़ लेंगे, क्योंकि भूगोल को इतना पढ़ने के बाद अगर आप पर्यावरण पढ़ना चाहेंगे तो एक बार केवल आप हल्का सा देख लेंगे, पूरा कॉन्सेप्ट पर्यावरण का क्लियर हो जाएगा। क्योंकि पर्यावरण जो है, इन्वायरमेंट, वह पृथ्वी के को लेकर ही है और मेन कॉन्सेप्ट उसका जो है पृथ्वी के जो संतुलन है। अभी हम लोग पढ़ेंगे, अभी आपको समझ में नहीं आएगा संतुलन क्या है, और हाँ आ भी सकता है। संतुलन का तात्पर्य आप जानते भी होंगे। संतुलन का तात्पर्य यहाँ पे हुआ पृथ्वी का कि कहीं तापमान, कहीं प्रदूषण, कहीं पे सुनामी, कहीं पे ज्वालामुखी, भूकंप, ये सब जो प्राकृतिक आपदाएं के रूप में आ रही हैं, इसका हम प्रदूषण के माध्यम से या इन्वायरमेंट के माध्यम से भी इसका अध्ययन कर लेंगे। फिर नई नई प्रकार की बीमारियां आ रही हैं, उसका क्या कारण है, कैसे ये पनप जाती हैं। फिर जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र क्या है, बायोस्फीयर क्या है, अब वन जो अभ्यारण्य क्या है, राष्ट्रीय उद्यान क्या है, इन सभी को हम पूरा भूगोल के अंतर्गत पढ़ेंगे। और यह पूरा जो पैटर्न है इसे पूरा करने में तो वैसे एक वर्ष का समय चाहिए, डेली क्लास एक घंटे हुई, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगा आपको ये पूरा सब्जेक्ट, यह पूरा पैटर्न मैं पूरा प्रयास करूंगा चार से पांच महीने में मैं पूरा खत्म कर दूंगा। तो आप सभी लोग साथियों से यदि आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ना चाहते हैं, आपका मोस्ट welcome है और ये पूरी क्लासेज आप ले सकते हैं। और साथ ही साथ अब आपको करना क्या है, आपको तीन से चार कलर की पेन ले लेनी है और एक प्लेन पेज की कॉपी आपके पास रखनी है, एक या दो, दो रखिए, एक रखिए, दो कॉपी आप ले लीजिए और हाईलाइटर यूज करिएगा, एक हाईलाइटर और अपने पास वर्ल्ड का मैप और इंडिया का मैप ये आप अपने पास रख लीजिए और एक ग्लोब, इतनी चीजें आप रख लीजिए। और एक दो किताबों को मैं नाम बताऊंगा, वह किताबें आप ले लीजिए। पहले आप ले लीजिएगा घटना चक्र की भूगोल ऑप्शनल, जो भी अभी पी सी एस, जितनी भी पी सी एस स्तर की परीक्षाएं हुई हैं उसमें पूछे गए प्रश्नों का संकलन उसमें है। तो साथ ही साथ हर अध्याय के बाद मैं उससे जुड़े हुए प्रश्नों को भी आपको करा दूंगा, टेस्ट भी साथ में लेता हुआ चलूंगा। इसलिए इस चीज को आप रख लीजिए, फिर मेरे साथ शुरू कर लीजिए भूगोल पढ़ना। और रोज प्रतिदिन मैं एक वीडियो आपको गणित का भी दूंगा। ये टॉपिक हो गई मेरे द्वारा। इसके बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री, इकोनॉमी, साइंस, जो भी अध्याय है आपके जनरल स्टडी के, वो मैं उनके अलग अलग जो स्पेशलिस्ट हैं उनके माध्यम से मैं आपको सारे मैटर उपलब्ध कराऊंगा। और मैं इस बात की गारंटी देता हूं कि सिलेक्शन की बात जो होती है वो अनुभव तले होती है। मेरे पास एक लंबा अनुभव रहा है, फिर भी लोग कुछ कमेंट करने के लिए लोग कह भी सकते हैं आप अभी तक सफल नहीं हुए। तो ज्ञान अज्ञान, सफल और असफल की जो कड़ी होती है, एक सिविल सेवा की तैयारी करने वाले आप एक अभ्यर्थी से पूछिए तो बेहतर ये बता पाएगा क्या असफल होना या अपनी लक्ष्य की प्राप्ति ना कर पाना या जिस मंजिल के लिए आप पढ़ रहे हैं न पूरा होना, क्या उससे ज्ञान की परख की जा सकती है? यह आप मुझसे बेहतर भी जानते होंगे। हाँ, हो सकता है कि आपको लगे कि मैं बेहतर पढ़ाऊंगा या नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन आप मेरी क्लास लीजिएगा, इस बात की गारंटी तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं इस बात की अपनी तरफ से मैं ये जरूर, मुझे विश्वास है कि मैं अपना बेस्ट दूंगा और सबसे बेहतर पढ़ाने का प्रयास करूंगा, क्योंकि ये सभी विषय मेरे फेवरेट सब्जेक्ट रहे हैं और इस पे इतनी दिलचस्पी है पढ़ने और पढ़ाने में, कितना मजा आ जाएगा आपको भी और मुझे भी। केवल बस आपको मेरे साथ जुड़कर पढ़ना है और मैं उम्मीद करता हूं आप भी पूरी मेहनत के साथ पढ़ेंगे। तो आप सभी लोग पूरी तरह से तैयार हो जाइए। कल या परसों से ही वीडियो में भूगोल को देना शुरू हो जाएगा और पांच तारीख से आपको संपूर्ण सिलेबस जो है कि लगातार चार पांच वीडियो आपको प्रतिदिन मिलेंगे, उन वीडियो को तैयार कर लीजिए और मेरे द्वारा बताए गए किताबों से एक नोट्स बनाते चलिए, उन किताबों के प्रश्न को सॉल्व करते चलिए। मैं इस बात की जिम्मेदारी लेता हूं कि आपकी जो मंजिल है वो आपसे ज्यादा दूर तक दूर ज्यादा दिन तक दूर नहीं रह पाएगी, वो जल्द ही करीब आप जाएगी। तो बस आप सभी साथी इतना काम करिएगा, मैप, ग्लोब, दो कॉपियां, दो से तीन कलर के पेन और तीन से चार कलर के हाईलाइटर और घटना चक्र की आप भूगोल ले लीजिएगा। इतनी किताब एक आती मैं आपको दिखा दूंगा, वो ले लीजिए। उसके बाद हम सब इस रेस के लिए पूरी तरह प्रिपेयर हो जाएंगे और एक साथ दौड़ेंगे। और मेरे Facebook page E-Learning with Durgesh और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए सर्च करके आप मुझसे जुड़ जाइएगा। जो भी समस्या होगी आप मुझे बताइएगा, मैं उसे सुलझाने का पूरा प्रयास करूंगा। और मैं मैं ऐसा विश्वास करता हूं आप भी पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ पढ़ेंगे और अपने सपने को जल्दी साकार करेंगे। मैं भी आपके साथ, जिस तरह आपका परिवार आपके साथ है उस तरह मैं भी आपके साथ हूं और तब तक साथ रहूंगा जब तक आप सफल न हो जाए। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और आप सब तैयारी करिए, इन चीजों को इकट्ठा कर लीजिए। कल या परसों से पुनः हम आपके बीच प्रस्तुत होंगे अपने अध्याय और सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।